नमस्कार, आप देख रहे हैं Mobile News 24। मैं हूं अभिषेक कुमार और वक्त है दिन भर के बड़ी खबरों का। अफगानिस्तान में हाई वोल्टेज बिजली लाइन से टकराकर वायुसेना का हेलीकॉप्टर हुआ क्रैश, चालक दल के 2 सदस्यों की गई जान। Congress अध्यक्ष मलिकार्जुन खड़गे ने प्रधानमंत्री Narendra Modi द्वारा संसद भवन के उद्घाटन को लेकर कसा तंज, कहा केवल नाम का रह गया है भारत के राष्ट्रपति का कार्यालय। FIPIC summit में PM Modi ने प्रशांत द्वीप देशों के साथ भारत की साझेदारी को बढ़ाया आगे, कई कार्य योजनाओं की की घोषणा। जहां सम्मेलन में बोले PM Modi, कहा मानवीय सहायता हो या विकास, भरोसेमंद पार्टनर है भारत। वहीं प्रधानमंत्री Narendra Modi को फिजी के सर्वोत्तम सम्मान companion of the order of Fiji से सम्मानित किया गया। दोस्तों, बीते करीब 10 वर्षों से हमारी टीम रोजाना आपके लिए न्यूज एंड अदर इंफॉर्मेशन दिखाते आ रहा है। आप लोगों का प्यार ही हम लोगों को लगातार एक जज्बा के साथ इस काम को 24 घंटे सातों दिन करने में सफल करता है। इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारा हौसला बढ़ाने के लिए हमारे वीडियो को एक लाइक, एक कमेंट जरूर कर दिया करें। इससे हमारा हौसला और भी बढ़ता जाएगा। जी हाँ, मैं आगे का न्यूज़ बोल रहा हूं, तब तक आप सभी इसे लाइक कीजिए और कमेंट भी कर दीजिए। National company law appellate tribunal की ओर से सोमवार को ACLT के उस आदेश पर तत्काल प्रभाव से रोक लगा दिया गया है जिसमें संकटग्रस्त एयरलाइन गो फर्स्ट को स्वैच्छिक दिवालियापन के लिए अनुमति दे दी गई थी। 2 सदस्यों वाली NCLAT bench ने गो फर्स्ट की दिवालियापन का विरोध किया और एयरक्राफ्ट लीज कंपनियों से कहा कि अगर कोई भी राहत चाहिए तो नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल के पास जाना होगा। भारतीय समाज से सती प्रथा को खत्म करने वाले, महिलाओं को उनका अधिकार दिलाने वाले महान राजा राम मोहन राय का जन्म आज ही 22 मई साल 1772 में हुआ था। जब भारतीय समाज में महिलाओं को अपने अधिकार के बारे में पता नहीं था तो राजा राम मोहन राय ने महिलाओं को उनके अधिकारों के बारे में जागरूक किया। भारत से 381 हाजियों का पहला जत्था सऊदी अरब के लिए रवाना हुआ, जहां महिला यात्रियों में भी दिखा खास उत्साह। गुवाहाटी पुलिस के सामने पेश होंगे यूथ Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीनिवास बीबी। अंकिता दत्ता ने कांग्रेसी नेता पर लगाया है उत्पीड़न का आरोप। उत्तर प्रदेश Congress ने सामाजिक न्याय की लड़ाई के रास्ते पर आगे बढ़ने का फैसला किया है, जहां Congress इस सप्ताह सामाजिक न्याय के लिए अपना अभियान शुरू करने वाली है। वहीं पिछड़े नेता इस अभियान की अग्रिम पंक्ति में होंगे। बिहार के नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा ने कहा कि Nitish Kumar अपने आधे दर्जन मंत्रियों के साथ देशाटन कर रहे हैं और जनता के पैसे को बर्बाद किया जा रहा है। दिल्ली हाईकोर्ट ने बीबीसी को गुजरात की एक गैर सरकारी संगठन द्वारा दायर की गई मानहानि मुकदमे की याचिका पर समन जारी किया है, जहां याचिका में दावा किया गया है कि यूके ब्रॉडकास्टर द्वारा बनाई गई डॉक्यूमेंट्री ने 2 स्तरों पर भारत और इसकी न्यायपालिका के साथ साथ प्रधानमंत्री Narendra Modi की प्रतिष्ठा पर धब्बा लगाया है।
पंजाब पुलिस की एजीटीएफ ने बड़ी सफलता हासिल करते हुए गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई गिरोह के 4 शूटरों को गिरफ्तार किया है। इसकी पुष्टि पंजाब डीजीपी ने खुद की है। वहीं आरोपितों से 6 पिस्टल और 26 जिंदा कारतूस भी बरामद किए गए हैं। हरियाणा में हैंड ग्रेनेड और विस्फोटक सामग्री मिलने की बढ़ती घटनाओं को देखकर राज्य सरकार गंभीर हो गई है। इसी सिलसिले में गृहमंत्री अनिल विज ने मीटिंग की और कहा कि हरियाणा को सुरक्षित रखने के लिए मंथन किया जा रहा है। हमें जो इनपुट मिल रहे हैं उसका जल्द ब्लूप्रिंट तैयार करके उचित कदम उठाया जाएगा। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने अधिकारियों को निर्देश दिया कि सरकारी भूमि पर अतिक्रमण को ना रोकने वाले अधिकारियों की जिम्मेदारी तय की जाएगी और उस पर कड़ी कार्रवाई भी की जाएगी। 31 मई को सीएम हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में होगी झारखंड सरकार के कैबिनेट की बैठक, जिसमें कई अहम मुद्दे पर हो सकती है चर्चा। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मोतीलाल नेहरू स्टेडियम में महाराणा प्रताप जयंती समारोह में ऐलान किया कि भोपाल में महाराणा प्रताप लोक बनेगा। वहीं उन्होंने महाराणा प्रताप कल्याण बोर्ड बनाने का भी ऐलान किया। इस अवसर पर सीएम ने कहा कि हम लव जिहाद और धर्मांतरण कराने वाले को नहीं छोड़ेंगे। हिमाचल की सुक्खू सरकार पर भड़के बिजली बोर्ड कर्मचारी, जहां बिजली बोर्ड के कर्मचारियों ने पुरानी पेंशन योजना को बहाल न किए जाने पर अपनी मांग मनवाने के लिए 25 मई को प्रदर्शन करने का फैसला किया है। इन कर्मचारियों का आरोप है कि बोर्ड प्रबंधन मनमानी कर रहा है। शिमला पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है, जहां शिमला पुलिस ने इस साल लापता हुए 17 लोगों में से 16 को 48 घंटे के भीतर तकनीकी की सहायता से ढूंढ निकाला है। पुलिस ने सोमवार को इसकी जानकारी दी। पुलिस ने बताया कि 1 जनवरी से 20 मई के बीच लापता हुए 153 लोगों में से 13 लड़कियां और 4 लड़के शामिल हैं, जिनमें से 132 का पता लग गया है। कड़ी सुरक्षा के बीच श्रीनगर में शुरू हुआ G20 सम्मेलन। 3 दिन तक चलने वाले इस सम्मेलन में भाग लेने के लिए 25 देशों के प्रतिनिधि यहां पहुंचे हैं। टीएमसी नेता और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री Mamata Banerjee के भतीजे अभिषेक बनर्जी की याचिका पर सुनवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट राजी हो गया है, जहां अभिषेक बनर्जी ने शिक्षक भर्ती घोटाले में सीबीआई और ईडी को पूछताछ की अनुमति देने वाले कलकत्ता हाईकोर्ट के आदेश के खिलाफ याचिका दाखिल की थी, जिस पर आगामी 26 मई को सुनवाई होगी। मुंबई एनसीबी के जोनल निदेशक Sameer Wankhede और उनकी पत्नी को धमकियां मिलने की खबर सामने आई है। इस बात की जानकारी खुद समीर ने दी है। उन्होंने कहा कि मुझे और मेरी पत्नी को कोई डराने की कोशिश में है और गंदे मैसेज कर रहा है। बागेश्वर धाम सरकार धीरेन्द्र शास्त्री को गुजरात में चैलेंज देने वाले अब यू टर्न ले रहे हैं। बागेश्वर बाबा को पहले खुली चुनौती देने वाले राजकोट की एक बैंक के सीईओ और सहकारी क्षेत्र में अग्रणी पुरुषोत्तम पिपलिया बैकफुट पर हैं। पिपालिया ने आयोजित समिति के लोगों के साथ मीटिंग करने के बाद यह फैसला लिया है और उन्होंने कहा है कि अब वे बागेश्वर बाबा के दरबार का विरोध नहीं करेंगे। बता दें कि 27 मई को धीरेन्द्र शास्त्री सूरत में दिव्य दरबार लगाने जा रहे हैं।
Rajasthan में केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने किया बड़ा ऐलान, कहा 2024 तक अमेरिका जैसी होगी Rajasthan की सड़कें। गरीबी, भुखमरी और बेरोजगारी से Rajasthan के लोगों को मिलेगी आजादी। आपने अक्सर यह सुना होगा कि केला खाने से वजन बढ़ने में मदद मिलती है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि केले की मदद से आप अपना वजन कम भी कर सकते हैं? जी हाँ, केले में कम कैलोरी और हाई फाइबर होता है। इसमें मौजूद यही फाइबर पेट को ज्यादा समय तक भरा रखता है, जिससे असमय खाने की इच्छा नहीं होती है। कच्चे केले में मौजूद रेजिडेंट स्टार्च पेट की चर्बी को भी कम करता है। डाइट में केले को शामिल करके आप अपने वजन को कंट्रोल रख सकते हैं। भारतीय डाक विभाग में 12,828 ग्रामीण डाक सेवकों की भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई है। उम्मीदवार निर्धारित लास्ट डेट 11 जून 2023 तक जीडीएस भर्ती पोर्टल indianpostgdonline.gov.in पर अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, मुझे पता है कि आप में से बहुत सारे लोगों ने इस वीडियो को लाइक और कमेंट किया है, लेकिन मुझे ये भी पता है कि आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने अब तक वीडियो को लाइक और कमेंट नहीं किया है। इसलिए प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो पर लाइक और कमेंट जरूर करें, ताकि हम लगातार इसी हौसले के साथ आपके लिए रोजाना दिन भर की बड़ी खबरें और सुबह की ताज़ा खबरों के साथ देश और दुनिया की तमाम ब्रेकिंग अपडेट को लेकर आते रहें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि देश और दुनिया की तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट।